नमस्कार जी, धनिया में एक समस्या आ रखी है। इसमें आप धनिया के खेत में जाके देखेंगे तो उसमें पत्तियाँ ऊपर से सिकुड़ी हुई हैं, जैसे लीफ कर्ल वायरस हो, इस टाइप में आपको सिम्टम दिखेंगे। हमारे पास एक ही गांव के 10-15 किसानों की कंप्लेन आई है, इसलिए मैं ये वीडियो एडवाइजरी बना रहा हूँ। यहाँ आप धनिया के पौधों में देखोगे कि आ, ये धनिया के पौधे आपको मैं थोड़ा नज़दीक से दिखाता हूँ। ये आपको ऐसे इसकी पत्तियाँ जैसे सिकुड़ सी गई हैं, रिंकल हो गई हैं ना, तो और कुछ हरापन भी इनका कम हो गया है। तो आपको लग रहा होगा ये वायरस है या किसी हर्बिसाइड का इफेक्ट है, लेकिन दरअसल ये धनिया के अंदर जेसिड है, एक सकिंग पेस्ट है, वो धनिया का रस चूसता है। और धनिया के खेत में यदि आपके कोई सरसों का पौधा उगा हुआ है या कोई खरपतवार भी आपको दिखेगा, उसकी भी पत्तियां इस टाइप से हो सकती हैं। तो ये जेसिड है, उसका अटैक है। इसको कंट्रोल करने के लिए आप सिंपल कोई भी यदि सकिंग पेस्ट के लिए जो इंसेक्टिसाइड है उसका स्प्रे कर देंगे तो ये कंट्रोल हो जाएगा बड़ी आसानी से। और इसके लिए आप सिंपली इमिडाक्लोप्रिड सत्रह पॉइंट आठ एस एल जो आती है कॉन्फिडार या किसी और नाम से भी आती होगी, उसका यदि स्प्रे कर देंगे ढाई सौ एम एल प्रति हेक्टर के हिसाब से, या और भी डायमिथोट भी कर देंगे तो चलेगा, आप थायमिथोक्साम कर देंगे तो भी चलेगा। ये बड़ा आ, हल्का कीड़ा होता है, सिंपल जो सकिंग पेस्ट के लिए इंसेक्टिसाइड है उसका यदि आप स्प्रे करेंगे तो वो कंट्रोल हो जाएगा। लेकिन ये मेरे लिए भी थोड़ा सरप्राइजिंग है, धनिया का ये कोई बहुत मेजर पेस्ट नहीं है, धनिया का कोई बहुत बड़ा कीड़ा ये नहीं है कि धनिया में बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक लॉस करता है। लेकिन जिस हिसाब से एक आध गांव से हमारे पास सैंपल आए हैं, दस दस पंद्रह पंद्रह किसान एक ही गांव से आए हैं, तो बड़ा वो एक चिंता वाली सी बात थी। फिर मैंने खुद के अपने फार्म पे भी देखा, हमारे यहाँ भी ये इस टाइप के सिम्टम मैंने देखे, तो मैंने आपके साथ ये वीडियो एडवाइजरी शेयर करके मैं ये इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूँगा कि आप प्लीज़ अपने खेतों में मॉनिटरिंग करें, और यदि आपके इस टाइप के सिम्टम दिखते हैं कि ये पत्तियाँ सिकुड़ी हुई आपको दिख रही हैं, तो आप एक सकिंग पेस्ट के लिए इंसेक्टिसाइड सिंपल आप इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे कर दें, ठीक हो जाएगा। यदि धनिया आपका थोड़ा आगे की स्टेज पे है तो आप लोंगिया से बचाव के लिए एक आप उसमें सिस्टमेटिक फंजीसाइड मिला देंगे तो भी ठीक रहेगा। सिंपल आप हेक्साकोनाजोल का स्प्रे कर दें लोंगिया के ऊपर या धनिया के इंसेक्ट पे। बाकी मैंने वीडियो चैनल पे बना रखे हैं, वो आप देख सकते हो। यदि जानकारी ये ठीक लगी तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। नमस्कार, जय हिंद।